हेलो बच्चों आज हम पढ़ेंगे convert into mixed number यह किसमें दिया गया है number पहले हमें देखना है यह number दिया है improper fraction में इसको क्या करना है हमें mixed number में convert करना है तो किस तरह से हम सिखेंगे किस तरह से हम इसको mixed number में convert करेंगे वह सिखेंगे आज हम लोग अब यहां पर देखते हैं it equals to 7 का denominator लिखेंगे 7 का 7 लिखे हम लोग ने यहां पर डाले अब 7 का table इतने बार पढ़ना है कि 30 के अंदर आना चाहिए तो हम लोग कितने बार परढ़ेंगे 7 का table तो 30 के नदर आएगा 7 forza, 7 forza कितने होते 28 7 forza 28 28 में हम लोग कितने number अट करेंगे तो 30 होएगा 2 number अट करेंगे 28, 29, 30 2 number अट करेंगे तो हमारा क्या हो गया 2 यह हमारा आ गया हम लोग ने किसमें इसको convert कर दिये mixed number में ऐसा ही हम second question देखेंगे किस तरह से हम mixed number में convert करेंगे 7 upon 4 अब 4 का table 4 को हम लोग ऐसा ही 4 लिख लेंगे नीचे 4 का 4 same लिख लेंगे अब 4 का table हम लोग इतनी वार पढ़ेंगे कि 7 के अंदर आना चाहिए तो 4 1s are 4 4 2s are 8 8 क्या हो जा रहा है 7 से बड़ा हो जा रहा है तो हम लोग क्या करेंगे 4 1s are 4 1s are 4 लिए अब 4 1s are 4 हो गए अब 4 में कितना मिलाएंगे तो 7 होएगा 5 6 7 3 मिलाएंगे तो कितना हो जाएगा 7 हो जाएगा अब हम देखेंगे question number 3 question number 3 में किस तरह से improper fraction को हम convert करेंगे mixed fraction में 15 upon 12 अब 12 का हम लोग ने 12 सेम 12 का 12 नीचे लिखे सेम 12 का table इतनी बार पढ़ना है कि 15 के अंदर आए तो 12 बंजा 12 12 तूजा 24 तो यह क्या हो जा रहा है 24 15 से बड़ा हो जा रहा है तो हम लोग क्या करेंगे 12 बंजा 12 अब 12 बंजा 12 12 में कितना add करेंगे तो 15 हुएगा 3 add कर देंगे 13 14 15 3 add करेंगे तो क्या हो गया यह 15 आ गया यह हो गया mixed number इसको हम लोग ने convert करे mixed number में इस तरह से question number 4 देखेंगे question number 4 11 upon 8 अब यह 8 है 8 1 जा 8 8 2 जा 8 का 8 हम लोग ने 8 का 8 सेम लिखे 8 1 जा 8 8 2 जा 16 16 तो हम लोग क्या करेंगे 16 बड़ा हो जा रहा है न इससे तो हम लोग क्या करेंगे 8 1 जा 8 फिर कितना add करेंगे तो 13 होएगा 8 9 10 11 3 add करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 11 question number 4 भी इस तरह से ही solve करना है यह पूरे क्या है improper यह हमारा question क्या है यह improper fraction का है इसको हम लोग ने convert करें mixed number में यह improper fraction है यह mixed number में convert हुआ है यह improper fraction है यह mixed number में हम लोग ने convert करें यह improper fraction है और इसको mixed number में convert करें है और दूसरी तरह से भी इसको solve किया जा सकता है उसको आपको हम उसको दूसरी वीडियो में बताएंगे एक कोशन और देखते हैं हाँ कोशन नमबर 5 कि किस तरह से 21 अपन 4 21 अपन 4 4 का हम लोग ने 4 लिखे अब 4 का टेबल हम लो किती बार पढ़ेंगे तो 21 के अंदर आएगा 4 फाइजा 20 4 फाइजा 20 में कितने एड करेंगे तो 21 हो जाएगा 20 में कितने एड करेंगे तो 21 हो जाएगा 1 यह हो गया और एक कोशन देखते हैं किस तरह से सॉल्फ करेंगे 20 अपन 7 अब 7 का टेबल 7 बनज़ा 7 7 तूजा 14 7 त्रिशा 21 तो 21 क्या हो जाएगा इससे बढ़ा हो जाएगा तो 7 टूजा 14 अब 14 में कितना एड करेंगे तो 20 होएगा 6 एड कर देंगे तो 20 हो जाएगा इस तरह से इंप्रॉपर फ्रेक्शन को मिक्स नंबर में कनवर्ट करना है आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब करें और मैंने लास्ट वीडियो में इंप्रॉपर फ्रेक्शन पढ़ा चुकी हूँ आप मेरी लास्ट वीडियो देख सकते हैं तब आपको यह आसानी से समझ में हैगा कि मिक्स न